Hello friends, this is Dr.k.s.chougule and I welcome all of you to my channel Doctor Consult. तो बहुत सी बार एक क्वेश्चन पूछा जाता है हमेशा कि चिकन पॉक्स होने के बाद उस पेशेंट को नहाना चाहिए या फिर नहीं नहाना चाहिए। तो देखिए, पहले सबसे पहले इस बात को समझिए कि उस पेशेंट को नहाने क्यों नहीं दिया जाता है या फिर नहाना क्यों नहीं चाहिए ऐसे बोलते हैं, उसके पीछे साइंटिफिक रीज़न क्या है, इसको पहले समझना चाहिए। अगर आप नहाते हो तो नहाने की वजह से उस पेशेंट में सबसे पहली बात तो जो ब्लिस्टर्स बने होते हैं उनको बर्स्ट होने के, उस ब्लिस्टर के बर्स्ट होने के और उसके अंदर जो फ्लूइड होता है, जो इन्फेक्शन फैलाता है, उसके पूरे बॉडी के ऊपर फैलने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस होते हैं। और अगर हम नहीं नहाते हैं तो किसी किसी पेशेंट में, मैं सभी पेशेंट्स की बात नहीं कर रहा हूँ, किसी किसी पेशेंट में उन ब्लिस्टर की वजह से कुछ कॉम्प्लिकेशन बनने के और उसके अंदर कोई सुपरफिशियल या फिर कोई को एग्जिस्टिंग अनदर इन्फेक्शन बनने के भी चांसेस बने रहते हैं। तो नहाने के भी अपने फ़ायदे और नुकसान है और ना नहाने के भी अपने फ़ायदे और नुकसान है। तो चिकन पॉक्स होने के बाद अगर किसी पेशेंट को नहाना है तो वो पेशेंट नहा भी सकता है, लेकिन कुछ प्रिकॉशंस लेनी पड़ेगी। तो चिकन पॉक्स होने के बाद अगर उस पेशेंट को नहाने न दिया जाए तो भी इट्स ओके, कोई इससे बहुत ऐसी बड़ी प्रॉब्लम नहीं होती है। लेकिन अगर किसी पेशेंट में कोई और भी कॉम्प्लिकेशंस है जिसके वजह से उस पेशेंट में कोई इन्फेक्शन होने के चांसेस है, तो फिर उस पेशेंट को विथ प्रिकॉशन नहाना सही रहेगा। लेकिन हर एक पेशेंट में चिकन पॉक्स होने के बाद जब तक ब्लिस्टर बने हुए रहते हैं तब तक ना नहाए तो भी चल सकता है, इससे कोई बहुत बड़ी ऐसी प्रॉब्लम नहीं होती। चिकन पॉक्स के पेशेंट को अपने बॉडी को क्लीन करने के लिए मोस्टली एक वेट स्पंज या फिर एक वेट क्लॉथ लेकर के उसे धीरे धीरे करके अपने बॉडी को क्लीन करना चाहिए, लेकिन रब नहीं करना है, क्योंकि रब करने की वजह से जो ब्लिस्टर्स बने होते हैं वो बर्स्ट हो जाएंगे, वो फूट जाएंगे और उसके अंदर जो भी इन्फेक्शियस फ्लूइड होता है पूरे बॉडी के ऊपर फैल जाएगा। इसके वजह से काफ़ी ज़्यादा उस पेशेंट को तकलीफ़ हो सकती है। अगर कोई चिकन पॉक्स का पेशेंट, अ, कपड़े से या फिर स्पंज से अपने बॉडी को क्लीन कर रहा है तो भी उस पेशेंट को जिस बॉडी के पार्ट के ऊपर काफ़ी ज़्यादा ब्लिस्टर्स बने हुए रहते हैं उस बॉडी के पार्ट को अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि वहाँ पे अगर गलती से भी एक भी ब्लिस्टर बर्स्ट होता है तो उसके वजह से और भी ईचिंग बढ़ सकती है और, और भी ज़्यादा ब्लिस्टर्स बढ़ सकते हैं। तो इस बात का काफ़ी ध्यान रखना पड़ेगा। इसके बाद जो भी चिकन पॉक्स का पेशेंट है उसको जो भी उसके पर्सनल आइटम्स है जैसे कि सोप या फिर टॉवेल या फिर उसके कपड़े, ये सब चीज़ें किसी और के साथ शेयर नहीं करनी चाहिए। पॉक्स के पेशेंट के बॉडी के ऊपर जो ब्लिस्टर्स आते हैं वो ब्लिस्टर फूटने में या फिर निकल जाने में लगभग सात से लेकर के आठ दिन या फिर दस दिन भी लग सकते हैं। इन सात से दस दिनों तक उस पेशेंट को बाकी लोगों से दूरी बनाकर रहना ही काफ़ी सही रहता है, क्योंकि वो पेशेंट काफ़ी ज़्यादा इन्फेक्शियस होता है और बाकी हेल्दी लोगों को या फिर बाकी छोटे बच्चों को भी वो इन्फेक्ट कर सकता है। तो ओवरऑल अगर हम चिकन पॉक्स के पेशेंट के नहाने की बात करें तो जब तक वो पेशेंट एक्टिव स्टेज में है, मतलब उसके बॉडी के ऊपर ब्लिस्टर्स बने हुए हैं, तब तक तो ना नहलाना या फिर ना नहाना सही रहेगा, ऐसा मेरा मानना है।
और वो सात दिन या आठ दिन निकलने के बाद जब उसके ब्लिस्टर्स निकल जाते हैं, ब्लिस्टर्स चले जाते हैं, उसके बाद वो पेशेंट नहा सकता है। और अगर किसी पेशेंट को नहाना ही है तो वो पेशेंट इन जो जिसके बारे में अभी हमने इसके पहले इस वीडियो में बात की, उन सभी चीज़ों का ध्यान रख करके नहा भी सकता है, उसमें से कोई दिक्कत नहीं है। नहाने की वजह से भी कुछ प्रॉब्लम्स हो सकते हैं और अगर वो पेशेंट नहीं नहाता भी उस पेशेंट के बॉडी के ऊपर जो ब्लिस्टर्स बनते हैं उन ब्लिस्टर्स के अंदर सुपर इम्पोज इन्फेक्शन हो जाता है, तो वो भी एक रिस्क होता है। लेकिन उस पेशेंट के बारे में ओवरऑल क्लीनलीनेस रख करके, उसको अच्छी डाइट दे करके, जो रिक्वायर्ड मेडिसिन है वो मेडिसिन दे करके अगर वो पेशेंट बिना नहाए भी रह सकता है तो भी इट्स ओके, ऐसा नहीं है कि नहाना ही चाहिए।
तो फ्रेंड्स फाइनली मेरा ये ओपिनियन है कि किसी भी चिकन पॉक्स के पेशेंट को बिल्कुल भी नहाना नहीं चाहिए, खास करके जब तक वो पेशेंट अपने एक्टिव स्टेज में है तब तक तो बिल्कुल भी नहीं नहाना चाहिए।
So this was in short about the bathing in case of chickenpox patient. Thanks for watching this video till the end. Thank you very much.